नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया की second largest private bank ICICI bank limited के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ICICI bank limited ने आज अपना क्वार्टर फोर का रिजल्ट अनाउंसमेंट किया है और इस क्वार्टर फोर रिजल्ट में ICICI Bank के जो प्रॉफिट्स हैं उसमें जो है विस्फोटक जंप देखने को मिला है। तो क्या यहाँ से एक विस्फोटक रैली की शुरुआत हो सकती है? क्या हमें इस रिजल्ट के बाद ICICI Bank में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं? तो सारी चीज़ों को एनालाइज करेंगे, तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज जिस तरह से ICICI bank limited का क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया है, इसके प्रॉफिट में देखें, क्योंकि प्रॉफिट सबसे इम्पोर्टेंट होता है। सेल्स के साथ साथ रेवेन्यू के साथ साथ जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होता है वो होता है प्रॉफिट। तो प्रॉफिट देखें तो ICICI bank limited का क्वार्टर फोर में ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर 59% का जंप देखने को मिला है, जो कि एक चौंकाने वाला डेटा है। अभी इतना प्रॉफिट तो HDFC bank limited को भी नहीं हुआ था, परसेंटेज वाइज देखें तो। 7018 करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ है क्वार्टर फोर में ICICI bank limited को। ठीक एक साल पहले 2021 का डेटा चेक करें, मार्च 2021 का, तो उसमें पाएंगे कि 4402 करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ था। तो पिछले साल की तुलना इस साल के प्रॉफिट से कंपेयर करें तो तकरीबन 59% का जो है जंप देखने को मिल रहा है। तो एक शानदार रिजल्ट आप बोल सकते हैं कि ICICI bank limited ने यहाँ पर पेश किया है। इसके अलावा नेट इंटरेस्ट इनकम देखें तो तकरीबन ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर 21% का जंप देखने को मिला है। 10,431 करोड़ से बढ़कर 12,605 करोड़ होता हुआ दिखाई दे रहा है नेट इंटरेस्ट इनकम। तो फंडामेंटल रूप से देखें तो कंपनी काफ़ी मजबूत दिखाई दे रही है। तो इस कंपनी के बाद पूरा, इस कंपनी के बारे में पूरा एनालिसिस करेंगे कि इस कंपनी की बैलेंस शीट में कितना दम है और इस कंपनी का मार्केट कैप देखेंगे। इसके साथ साथ टेक्निकल चार्ट को भी देखेंगे कि टेक्निकल चार्ट में क्या इंडिकेटर्स मिल रहे हैं सिग्नल बाई और सेल का। मार्केट कैप की बात करें तो HDFC bank limited के बाद दूसरा सबसे बड़ा प्राइवेट बैंक है ICICI bank limited, जिसका मार्केट कैप 5,19,598 करोड़ के करीब में है। इस बैंक को आप HDFC bank limited के साथ कंपेयर करें तो आप पाएंगे कि पिछले एक सालों में जहां पर HDFC bank limited ने तकरीबन माइनस फाइव पॉइंट नाइन थ्री परसेंट का रिटर्न दिया है, वहीं पिछले एक सालों में ICICI bank limited ने 24.76% का रिटर्न दिया है, जो कि एक चौंकाने वाला डेटा है।
इसके अलावा HDFC bank limited और ICICI bank limited का कंपेयर पिछले पाँच सालों के रिटर्न्स को लेकर करें तो पिछले पाँच सालों में जहां पर HDFC bank limited ने 76.65% का रिटर्न दिया है, वहीं पर पिछले पाँच सालों में ICICI bank limited ने 175.23% का रिटर्न दिया है। तो मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से देखें तो नंबर वन पे इस समय HDFC bank limited top position पे है, लेकिन ICICI bank limited जिस तरह से ग्रोथ कर रहा है, जिस तरह से इसकी वैल्यूएशन बढ़ रही है, तो ये निश्चित तौर पे टॉप वन में आने की कोशिश कर रही है, फर्स्ट पोजीशन पर आने की यहाँ पर तैयारी चल रही है ICICI bank limited की। तो इसी तरीके से यदि इसकी परफॉर्मेंस रही तो वो दिन दूर नहीं जब वैल्यूएशन के हिसाब से HDFC bank limited को ये पछाड़ने में कामयाब होगा। लेकिन ये तो डेटा है, डेटा कभी बदल सकता है, लेकिन इसके अलावा इसकी बैलेंस शीट को पढ़ेंगे और देखने की कोशिश करेंगे कि इसके बैलेंस शीट में कितना दम है। तो सबसे पहले क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस के ऊपर चेक करेंगे तो आप पाएंगे कि क्वार्टर टू में तेईस हज़ार चार सौ अठहत्तर करोड़ का रेवेन्यू जनरेट हुआ था ICICI bank limited को, जो क्वार्टर थ्री में बढ़कर हो गया चौबीस हज़ार तीन सौ चौदह करोड़ और क्वार्टर फोर में देखें तो चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे करोड़ के करीब में इसका बिजनेस होता हुआ दिख रहा है ICICI bank limited का। इसी के साथ प्रॉफिट को कंपेयर करें तो क्वार्टर टू में छः हज़ार बानवे करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ था ICICI bank limited को, वहीं क्वार्टर थ्री में बढ़कर प्रॉफिट छः हज़ार पाँच सौ सैंतीस करोड़ हो गया और क्वार्टर फोर में देखें तो कमाल ही हो गया, सात हज़ार सात सौ उन्नीस करोड़ का नेट प्रॉफिट होता हुआ यहाँ पर दिख रहा है। इसी के साथ ईपीएस नौ रुपये इकतालीस पैसे था, जो बढ़कर अभी क्वार्टर फोर में ग्यारह रुपये ग्यारह पैसे हो चुका है। अब ईयर ऑन ईयर के बेसिस पर चेक करें तो 2020 में चौरासी हज़ार आठ सौ छत्तीस करोड़ का रेवेन्यू हुआ था, 2021 में देखें तो नवासी हज़ार एक सौ तेईस करोड़ का और 2022 में देखें तो पंचानवे हज़ार चार सौ सात करोड़ का रेवेन्यू ICICI bank limited ने जनरेट किया है। इसी के साथ प्रॉफिट को आप कंपेयर करें तो 2020 में नौ हज़ार पाँच सौ छाछठ करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ था, जो 2021 में बढ़कर अट्ठारह हज़ार तीन सौ चौरासी करोड़ हो गया है। और 2022 में आप चेक करें तो पच्चीस हज़ार एक सौ दस करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट यहाँ पर ICICI bank limited को होता हुआ दिख रहा है। तो बैंक जो है काफ़ी शानदार तरीके से धीरे धीरे जो है ग्रोथ करती हुई नज़र आ रही है और जिस परसेंटेज से ग्रोथ कर रही है वैल्यूएशन के हिसाब से जो है इसमें अभी लॉन्ग पारी यानी लंबी उड़ान जो है इसमें बाकी है। एक बार आप इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को टेस्ट करेंगे तो आप पाएंगे कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जहां लगातार इसमें अपना स्टेक कम कर रहे हैं, दिसंबर क्वार्टर में उनका पैंतालीस दशमलव तीस परसेंट का स्टेक था जो घटकर तैंतालीस दशमलव पंचानवे हो गया। वहीं डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो हमारे देश के म्यूचुअल फंड्स हैं वो लगातार जो है खरीदारी करते हुए नज़र आ रहे हैं।
उनका स्टेक 44.58 परसेंट के करीब में है। पब्लिक के पास 11.23 परसेंट का स्टेक्स है और गवर्नमेंट ने भी इसमें अपनी हिस्सेदारी बनाई है और 0.24 परसेंट का स्टेक जो है गवर्नमेंट का है ICICI bank limited का। कल की ट्रेडिंग सेशन में यानी 22 अप्रैल का आप डिलीवरी डेटा चेक करें तो आप पाएंगे कि 64.74 परसेंट के करीब में जो है यहाँ पर कल की डेट में नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर माल उठाया गया है ICICI bank limited में। तो यहाँ पर डिलीवरी की परसेंटेज मात्रा काफ़ी अच्छी है। टेक्निकल चार्ट की बात करें और टेक्निकल चार्ट इस चार्ट के बेसिस पे आप जो है आ, इसके प्राइस सेक्शन को समझने की कोशिश करें तो आप पाएंगे कि ऊपरी लेवल से अभी काफ़ी बढ़िया डिस्काउंट प्राइस में मिल रहा है और थोड़ी सी गिरावट इसमें देखने को मिल रही है। यदि फर्दर ग्लोबल मार्केट के जिस तरह से कंडीशंस अभी ठीक नहीं हो रहे हैं, रसिया और यूक्रेन के बीच जो युद्ध है उसी के चलते, तो यदि इसमें और भी गिरावट होती है तो जो सबसे इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है 700 का, इसको आपको याद करना है, क्योंकि यहाँ पर यदि आता है तो एक शानदार अपॉर्चुनिटी है वैल्यू इन्वेस्टमेंट करने का लॉन्ग टर्म के दृष्टिकोण से। क्योंकि यदि आप ICICI bank limited में या किसी भी स्टॉक्स में जो अच्छे स्टॉक्स हैं, यदि आप उसमें लंबा खेलेंगे, लंबे समय तक इन्वेस्टेड रहेंगे, तभी आप जो है एक मोटा पैसा बना पाएंगे। मैं इंट्राडे के खिलाफ नहीं हूं दोस्तों, लेकिन मैं इंट्राडे को अवॉइड करता हूं क्योंकि उसमें रिस्क ज़्यादा है। लेकिन जहां रिस्क ज़्यादा है वहां प्रॉफिट भी ज़्यादा है। लेकिन यदि आपको एक सेफ रिटर्न चाहिए तो आप जो है पोजिशनल ट्रेडिंग कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म की ट्रेडिंग कीजिए, आपको नुकसान कम होगा। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।